हमारा इंडिया का मैप। तो हम लोग बात करेंगे डिफरेंट SoilDeposits के बारे में। नाउ देखिए, फॉर एग्जांपल इस वाले रीजन को सभी जानते हैं, कौन सा एरिया है? जम्मू कश्मीर। कौन से माउंटेन्स है यहाँ पे? कौन सा हिमालय? इस वाले में ट्रांस हिमालय, ऐसे नो, काराकोरम, लद्दाख रेंज, जांस्कर रेंज, सारी यहीं पे है ना। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे स्नो डिपॉजिट्स, काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ है ना, ग्रेट हिमालय, ट्रांस हिमालय, बर्फ़ वाली पहाड़ियाँ हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, अब जब भी हम लोग बर्फ़ की बात करते हैं तो होता क्या है, देखो ज़रा, होता क्या है, देखो ज़रा। तो ये बर्फ़ है, पहाड़ी के ऊपर ये बर्फ़ है। ऑब्वियस सी बात है जब एवालॉन्च आता है, ठीक, जब ग्लेशियर्स नीचे गिरते हैं तो होता क्या है, तो जब ग्लेशियर नीचे गिरता है तो अपने साथ सरफेस पे जो भी चीज़ें होंगी, चाहे मिट्टी हो, पत्थर हो, पेड़ हो, पौधे हों, उन सबको उखाड़ के अपने साथ लेके आएगा और फर्दर जो है डिपॉजिट कर देगा यहाँ पे। अब ऑब्वियस सी बात है टाइम के साथ बर्फ़ तो पिघल गया, यहाँ से जितने भी पार्टिकल्स थे वो सारे पार्टिकल्स लेके नीचे आ गया, तो नए सॉइल का फॉर्मेशन हो गया। लेकर कौन आया था ये? बर्फ़ या ग्लेशियर? तो अब जो सॉइल है उसको क्या बोलेंगे हम लोग? ग्लेशियल सॉइल। क्या बोलेंगे हम लोग? Glacial soil. तो यहाँ पे पहाड़ है तो कौन से सॉइल होंगे यहाँ पे? जनरल बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि जरूरी यहाँ पे ग्लेशियल सॉइल, यहाँ पे माउंटेनस सॉइल होगा। अगर ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, तो यहाँ पे mountainous soil, forest soil, loamy soil, humus soil ऐसे देखने को मिलता है। पर हम लोग याद करने की कोशिश कर रहे हैं। क्लियर है बात? ठीक है। तो ये जहाँ पे मैं दिखाऊंगा इसका मतलब ये नहीं कि ज्योग्राफिकली वहाँ पे वही सॉइल मिलेगी, बट एक याद करने के लिए तरीका है। ठीक। तो अभी सी बात है क्योंकि यहाँ पे बर्फ़ बर्फ़ ज़्यादा है ना, तो क्या बोलेंगे इसको हम लोग? Glacial soil. तो क्या बोलेंगे इसको हम लोग? Glacial soil. तो अब हमेशा याद रहेगा ग्लेशियल सॉइल। तो glacial soil form due to, form due to weathering due to glaciers. तो ग्लेशियर जो है इसको वेदर करेंगे और फिर जो आपको सॉइल मिलेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग? Glacial soil. ठीक। नाउ उसके बाद आ जाओ इस वाले रीजन में, कौन सा एरिया हो गया है? हिमाचल उत्तराखंड वाला एरिया हो गया। ठीक। तो यहाँ पे ग्रेट हिमालयाज भी हैं और लेसर हिमालयाज भी हैं। ऑब्वियसली बात है लेसर हिमालय यहाँ पे ज़्यादा है, ग्रेट हिमालय थोड़े थोड़े एक्सटेंट में है और लेसर हिमालय हमारे यहाँ पे ज़्यादा है। ठीक। नाउ अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली बात है इस रीजन में जब हम लेसर हिमालयाज की बात करते हैं तो यहाँ पे बरसात बरसात में लैंडस्लाइड का प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। बोले यार ऐसा नो, तो बरसात बरसात में लैंडस्लाइड का प्रॉब्लम ज़्यादा। अब लैंडस्लाइड का मतलब क्या होता है? ऑब्वियसली बात है ये जो सॉइल मास है, ये सॉइल मास पूरा कट के नीचे गिर गया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब हुआ क्या, ऑब्वियसली बात है ग्रेविटी ने इनको नीचे खींच दिया।
यस और नो? वेट का डब्ल्यू साइन थीटा नीचे लग गया और उनको खींच दिया नीचे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ऑब्वियसली बात है, इस पर्टिकुलर सॉइल मास को किसने खींचा? ग्रेविटी ने खींचा। तो ग्रेविटी की वजह से अगर कोई सॉइल मास किसी सरफेस को टूट के नीचे आके वैलीज में डिपॉजिट होती है तो उस सॉइल को हम लोग बोलते हैं क्या? कोलुवियल सॉइल और टेलस सॉइल। तो टेलस सॉइल या कोलुवियल सॉइल की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली बात है जहाँ पे लैंडस्लाइड ज़्यादा होगा तो माउंटेन वैलीज में आपको देखने को मिलता है। कौन सा सॉइल? कोलुवियल सॉइल। इसी को टेलस भी बोलते हैं, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग? टेलस भी बोलते हैं, ठीक। नाउ अब देखो, देखो इधर आओ, फर्दर हमारे को मालूम है ये वाला एरिया कौन सा है सर? राजस्थान वाला एरिया, राजस्थान वाला एरिया डेजर्ट है ना। तो राजस्थान बोलेगा तो सबसे पहले दिमाग में क्या आता है? डेजर्ट ना, रेत आता है। अब देखो अगर हम रेत की बात करते हैं, सैंड ड्यून्स की जब हम बात कर रहे हैं, रेत के टीले की बात करते हैं, तो रेत के टीले एक जगह से दूसरे जगह, पढ़ा था बचपन में हमने, क्या पढ़ा था कि जो रेत के टीले हैं वो मूव करते हैं, सही बात है ना। सुबह कहीं और टीला होगा तो रात को कहीं और बन जाएगा, अगले दिन कहीं और बन जाएगा, वो टीला वहीं पे नहीं रहता। जैसे हमारे माउंटेन स्टेबल है वैसे नहीं रहेगा वो, है ना, ऐसे ही है। तो उसको हम लोग सैंड ड्यून्स बोलते हैं। तो सैंड ड्यून्स की अगर हम बात करें तो सबसे बेसिक एग्जाम्पल, अब ये सैंड ड्यून्स बन कैसे रहे हैं? क्योंकि पार्टिकल जो है सॉइल के कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं? विंड की वजह से ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। अब विंड को हम लोग एयर भी बोलते हैं, एयर के साथ राइम करो, क्या बोलेंगे? एओलिन। क्या बोलेंगे? एओलिन। तो कौन सा सॉइल है? एओलिन सॉइल। तो एओलिन याद रखना है कहाँ पे? इस वाले रीजन में जनरली, ठीक है। एओलिन के अलावा एक और सॉइल होता है, कौन सा सॉइल? Loess soil. Aeolian के अलावा एक और सॉइल होता है, कौन सा? Loess soil. अब लुइस और एओलिन को साथ में क्यों लिखा है, सुनो अब बात, दोनों का नेचर अलग है बट साथ में इसलिए लिखा है क्योंकि लुइस सॉइल की अगर हम बात करें तो loess soil is uniformly graded silt. कैसा है ये? Uniformly graded silt. कौन लेके आया इसको? विंड। कौन लेके आया इसको? विंड। तो लुइस की अगर हम बात करें तो लुइस कैसा होता है? Wind blown uniformly graded silt, हवा के द्वारा लाया गया यूनिफॉर्मली ग्रेडेड मतलब सेम साइज के पार्टिकल, किसके? सिल्ट के। तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? Loess soil. दोनों कौन लेके आ रहा है? हवा लेके आ रही है। बट दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है, लुइस सॉइल जो है, loess soil is the example of collapsible soil. किसका एग्जाम्पल होता है लुइस? कोलैप्सिबल सॉइल। क्यों? क्योंकि जब हम लुइस सॉइल की बात करते हैं तो लुइस सॉइल पता है किस टाइप का सॉइल होता है? सुनो आप ध्यान से, लुईस सॉइल आपका उस टाइप का सॉइल होता है, अगर ये हार्ड है, मतलब जब ड्राई कंडीशन में हार्ड है, ड्राई कंडीशन में हार्ड है तो एकदम हार्ड होगा, बहुत ऐसे लगेगा कि स्टिफ है। समझ आ रहा है कि नहीं आया? क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम की मात्रा होती है। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कैल्शियम कंपाउंड इसके अंदर होता है, जिसके वजह से ड्राई कंडीशन में थोड़ा सा ही सीमेंटेड होगा। सीमेंटेड मतलब हार्ड सरफेस होगा, बट जैसे ही इसमें पानी लगाएंगे क्या हो जाएगा? गिर जाएगा। जैसे इसमें पानी लगाएंगे क्या हो जाएगा? गिर, गिर जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा सॉइल। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मान लो लुईस सॉइल का ऐसा टीला बना हुआ है, मान लो लुईस सॉइल का ऐसा टीला बना है। अब इस टीले को इनिशियली तो आपको दिखेगा एकदम हार्ड है, कुछ नहीं करना है, क्या लगाना है इसमें? पानी लगाना है। जैसे ही पानी लगाएंगे गिर जाएगा ये। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इस सॉइल को क्या बोलते हैं? Loess soil. और loess soil is the example of what? Collapsible soil. बाद में हम लोग बात करेंगे कोलैप्सिबल सॉइल, एग्जाम्पल यही लिखाऊंगा मैं, लुईस सॉइल। अब ये कोलैप्सिबल क्यों होता है? इसके अंदर सर एक मिनरल होता है क्ले का, जिसको बोलते हैं मोंटमोरिलोनाइट। क्या बोलते हैं इसको? मोंटमोरिलोनाइट। तो लुईस सॉइल के अंदर मोंटमोरिलोनाइट होता है, और मोंटमोरिलोनाइट की बात करें, ये आपका क्ले मिनरल होता है। जहां पर भी मोंटमोरिलोनाइट आएगा वो सॉइल को एक्सपेंसिव कर देता है। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जहां पर भी मोंटमोरिलोनाइट आपका जो है मिनरल आता है वो सॉइल को कर देता है एक्सपेंसिव। अब एक्सपेंसिव का मतलब महंगा थोड़ी होगा, एक्सपेंसिव का मतलब महंगा मिट्टी नहीं करेगा उसको। एक्सपेंसिव का मतलब होता है स्वेलिंग एंड श्रिंकेज उस सॉइल का बढ़ जाएगा। मतलब ड्राई करेंगे तो क्या हो जाएगा? श्रिंक हो जाएगा, और वेट करेंगे तो क्या हो जाएगा? सॉइल, सॉइल कर, स्वेल करेगा। सॉइल मतलब वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ड्राई करेंगे तो वॉल्यूम कम हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ऐसा बिहेवियर जो है जनरली सॉइल के अंदर वो मोंटमोरिलोनाइट जो आपके पास, अ, क्ले का जो मिनरल है उसकी वजह से होता है। अब मोंटमोरिलोनाइट मिनरल जो क्ले का है उसके अंदर ऐसा बिहेवियर क्यों होता है? क्योंकि मोंटमोरिलोनाइट की अगर हम बात करें तो ये जब बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स बनता है ना, वहां पे आपको वाटर बॉन्ड देखने को मिलता है जो कि वीक बॉन्ड होता है, जिसके वजह से फिर लैटिस में आपका वाटर आराम से एंटर कर जाता है। कैलोनाइट, इलाइट और मोंटमोरिलोनाइट तीन आपके क्या होते हैं? मिनरल्स होते हैं क्ले के अंदर। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? उनमें से सबसे वीक जो होता है बॉन्ड वो मोंटमोरिलोनाइट का बॉन्ड होता है, और वाटर बॉन्ड सबसे वीक होता है। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ पे जो बेसिक कंपोनेंट्स है मोंटमोरिलोनाइट के अंदर वो वाटर बॉन्ड से जुड़े होते हैं, जिसकी वजह से वाटर जो उसके लैटिस में एंटर कर जाता है और उसको एक्सपेंसिव बना देता है। समझ आ रही कि नहीं आ रही बात? बाकी बातें जब हम लोग क्ले मिनरलोलॉजी पढ़ेंगे ना उस टाइम पूरा स्ट्रक्चर दिखाऊंगा कैसे आता है वाटर इसके अंदर। क्लियर है बात? नाउ तो ये तो समझ में आ गया, एओलिन और लुइस दोनों याद रहेगा। हाँ जी, ग्लेशियल कौन लेके आया? ग्लेशियर्स। एलू कोलुवियल कौन लेके आया?
ग्रेविटी की वजह से आ गया। एओलिन और लुइस विंड ब्लोन है दोनों, सही बात है ना। अब देखो दूसरी बात, अच्छा इस वाले रीजन को तो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं सभी, क्या बोलते हैं इसको हम लोग? गैंगेटिक प्लेन, यस नो, क्योंकि रिवर गंगा फ्लो करती है यहाँ से। और हम लोग एक और बात जानते हैं कि जब भी कोई भी स्ट्रीम या कोई भी रिवर फ्लो करता है तो अपने साथ पार्टिकल्स या सेडिमेंट्स लेके आती है, और पार्टिकल्स या सेडिमेंट्स लेके आती है, जब ज़्यादा स्लोप पे होता है तो उस टाइम इरोजन ज़्यादा होता है क्योंकि वेलोसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। बेड और स्लोप्स दोनों जगह से इरोजन होता है ना, यस और नो। अब जैसे ही प्लेन्स में घुस जाती है वेलोसिटी कम, वेलोसिटी कम तो क्या होगा फिर? डिपोजिशन, सिल्टिंग एंड स्कोरिंग, याद है, यस और नो। फिर क्या हो जाएगा? सिल्टिंग शुरू हो जाएगा, है ना, स्लोप ज़्यादा होगा स्कोरिंग हो जाएगा। तो ऑब्वियसली बात है जैसे ही आपका प्लेन एरियाज आ जाती हैं तो रिवर की वेलोसिटी कम हो जाती है, और जब रिवर की वेलोसिटी कम हो जाती है तो उसके अंदर जो सेडिमेंट्स, उसके अंदर जो सेडिमेंट्स सस्पेंशन में होंगे वो सारे क्या होने स्टार्ट हो जाएंगे? सेटल होने स्टार्ट हो जाएंगे। और सारे सेटल होने स्टार्ट हो जाते हैं तो रिवर के बैंक पे आपको एक अलग टाइप की सॉइल देखने को मिलती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? एलुवियल सॉइल। क्या बोलते हैं इसको? अलूवियल सॉइल। और अलूवियल सॉइल की बात करें तो इसका वेदरिंग एजेंट कौन है? Running water. कौन लेके आएगा ये? रनिंग वाटर लेके आएगा। और मिलेगा भी कहाँ पे ये? ये आपके रिवर बैंक्स में मिलेगा। कहाँ पे मिलेगा? ये आपके रिवर बैंक्स में मिलेगा। डन। तो ऑब्वियसली बात है जब नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करते हैं ना तो नॉर्दर्न प्लेन्स में ये वाला पोर्शन कौन सा है? Great northern plains, Indo Gangetic Brahmaputra plain, या सुनो ये जो प्लेन है यहाँ पे आपको ज्यादातर एलुवियल सॉइल का डिपॉजिट देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि जितने भी हिमालयन रिवर्स हैं वो कहीं ना कहीं यहीं पे फ्लो करती हुई आपको नजर आती है। कहाँ से? इंडस से लेके ब्रह्मपुत्रा के बीच में। तो इंडिया में इस रेंज में क्या मिलेगा आपको? एलुवियल सॉइल देखने को मिलता है। क्लियर है बात? Now move on to central part of India. तो अगर हम सेंट्रल पार्ट की बात करें, मध्य प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया, आंध्रा हो गया, है ना, तेलंगाना हो गया, इस रीजन में आपको एक सॉइल देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा आपके यहाँ पे एरिया में देखने को मिलेगा। That is black cotton soil, that is black cotton soil. Important है, क्यों? क्योंकि इंडिया के 20% से ज़्यादा एरिया में आपको ब्लैक कॉटन सॉइल देखने को मिलता है। पहली बात तो एज नेम सजेस्टेड ब्लैक मतलब अपीयरेंस कैसा होगा इसका? ब्लैक कलर का होगा। Cotton suitable for growing cotton, सही बात है ना। तो ऑब्वियसली बात है, इसका नाम क्या है? ब्लैक कॉटन सॉइल, क्योंकि दिखने में ब्लैक कलर का है, कॉटन को ग्रो करने के लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल है, तो that's why it is called as black cotton soil. Now अगर हम ब्लैक कॉटन सॉइल की बात करें तो सर ये ब्लैक कॉटन सॉइल बनता कैसे है भाई? ब्लैक कॉटन सॉइल की अगर हम बात करें तो it is the example of residual soil. इसका एग्जाम्पल ये रेजिडुअल सॉइल का एग्जाम्पल है, ध्यान रखना।
अभी तक किसी भी सॉइल को नहीं बोला मैंने रेजिडुअल, समझ में आ रही कि नहीं आ रही? सारे क्या थे? ट्रांसपोर्टेड थे। ये कौन सा सॉइल है? रेजिडुअल सॉइल। अब रेजिडुअल कैसे? ये बनता है आपसे किसके ऊपर? बेसाल्ट के ऊपर। किससे वजह से बनता है ये? बेसाल्ट। और बेसाल्ट आप लोग जानते हैं क्या होता है? बेसाल्ट इग्नियस रॉक। इग्नियस का कौन सा वाला होता है? Volcanic igneous rock. तो बेसाल्ट क्या होता है? Volcanic igneous rock. और वॉल्केनिक इग्नियस रॉक क्या होता है? मैग्मा फट के बाहर आ गया, सही बात है, मैग्मा फट के बाहर आ गया। बाहर आने के बाद सरफेस पे जो डिपॉजिट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ठंडा हो गया। अब जो रॉक बनता है उसको इग्नियस रॉक बोलते हैं, सही बात है ना। वॉल्केनिक इग्नियस रॉक बाहर आ गया तो वॉल्केनिक इग्नियस रॉक। और यही इग्नियस रॉक मैग्मा ठंडा होके अंदर जमीन के अंदर हो गया तो क्या बोलते हैं इसको? प्लूटोनिक रॉक। हाइपाबेसाल भी होता है इसके ऊपर लेयर एक, सही बात है ना। तो हम लोग बात करें किसके? ब्लैक कॉटन की। तो ब्लैक कॉटन किसके वजह से बनता है? बेसाल्ट के। तो बेसाल्ट के ऊपर टूटेगा और उसी के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा। तो it is the example of what? Residual soil. किसका एग्जाम्पल है ये? Residual soil. दूसरी बात, जब हम ब्लैक कॉटन सॉइल की बात करेंगे ना, याद रखना आज पहली क्लास है, आज हमने ब्लैक कॉटन सॉइल का नाम लिया ना, अब जब तक सॉइल ख़त्म नहीं होगा ना, हमेशा ब्लैक कॉटन सॉइल का नाम लेते रहेंगे हम। क्यों? क्योंकि it is the highly expensive soil, it is the highly expensive soil. Soiling and shrinkage इसमें बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि it is having the high amount of what? Montmorillonite. Black cotton soil में मोंटमोरिलोनाइट आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इसलिए ब्लैक कॉटन सॉइल जो है काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। अब एक्सपेंसिव सॉइल हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक है। जब हम सिविल इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक है, बट एग्रीकल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा होता है ब्लैक कॉटन सॉइल। कॉटन इसमें उगता है और बहुत कम पानी में भी कॉटन उग जाता है इसमें। ये सुनो, याद है कि नहीं है? तो बहुत कम पानी में भी इसमें कॉटन उग जाता है, है ना। बट हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक है, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर फाउंडेशन लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, है ना। क्योंकि क्या कर रहा है ये, श्रिंकेज और सॉइलिंग एक साथ हो रही है, तो ऑब्वियसली बात है प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। अब इस केस में हम लोग क्या करते हैं, इसमें पाइल्स लगाएंगे, अंडर रिम्ड पाइल्स इसमें लगाते हैं हम लोग। कौन से पाइल्स लगाएंगे इसमें? अंडर रिम्ड पाइल्स लगाएंगे हम लोग इसमें, तब जाके हमारा जो प्रॉब्लम है थोड़ा बहुत सॉर्ट आउट होगा, वरना नॉर्मल कंस्ट्रक्शन इसमें जो है थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ठीक, तो ये हमारा ब्लैक कॉटन सॉइल समझ में आया। ब्लैक कॉटन सॉइल क्या मिलता है आपको, कहाँ मिलेगा आपको? लगभग सेंट्रल इंडिया के आसपास आपको मिलेगा। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र हो गया, एमपी हो गया, आ, ये कौन सा हो गया, आंध्र हो गया, तेलंगाना हो गया, कुछ हद तक कर्नाटका हो गया, है ना। इस तरीके से इस एरिया में आपको ब्लैक कॉटन सॉइल देखने को मिलता है।